गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Wisdom Education पे। आज सेवन दिसंबर 2021 है। दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण का कंप्लीट न्यूज़ एनालिसिस करेंगे। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल पे नए हैं तो Subscribe कर दें, अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ इसे शेयर कर दें। कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, कोई सुझाव देना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दें। फर्स्ट पेज पे ये न्यूज़ ज़रूर आप लोग पढ़ सकते हैं और इनका जो पीडीएफ है, इस न्यूज़ का पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पे मैं अपलोड कर देता हूँ। आप सभी लोगों में जो लोग भी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किए हैं, जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं। Wisdom Education के नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। टेलीग्राम पे जाओगे आप, सर्च करोगे Wisdom Education आ जाएगा, या लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से भी जाकर के आप ज्वाइन कर सकते हैं। इस पे एक सेपरेट वीडियो मैं आज बना दूंगा इंडिया और रसिया रिलेशन पे। इंडिया और रसिया के बीच में क्या-क्या सकारात्मक संबंध है, क्या-क्या नकारात्मक संबंध है, कहाँ दोनों देश एक दूसरे का सहयोग करते हैं और कहाँ दोनों देश एक दूसरे का विरोध करते हैं। तो सेपरेट वीडियो में बना करके डिस्कस कर दूंगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रोग्रेस हो रहा है। एक समिट में पार्टिसिपेट करने के लिए रसिया के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन भारत आए हुए हैं। I think इक्कीसवीं समिट है। भारत और रसिया के बीच में ये इक्कीसवीं समिट है। इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए वो इंडिया आए हुए हैं और ये वार्षिक समिट होता है। एक वर्ष रसिया के राष्ट्रपति इंडिया आते हैं और एक वर्ष इंडिया के राष्ट्रपति रसिया जाते हैं। इस समिट में क्या-क्या इंपॉर्टेंट प्रोग्रेस हो रहा है उस पर भी आपकी नज़र होनी चाहिए। सेपरेट वीडियो बना करके मैं डिस्कस कर दूंगा, बाकी इसको पढ़ लेना आप लोग। एक बार इसको देख सकते हैं, वन टाइम के लिए है कि दहेज एक बुराई समाज के भीतर होना बद-, चाहिए बदलाव। ये माननीय सर्वोच्च न्यायालय का टिप्पणी है, इसलिए मैंने इसको हाईलाइट किया है। इसको एक बार आप लोग पढ़ सकते हैं। बाकी फर्स्ट पेज पे कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है। अब देखो यहाँ पे अस्थाई कमीशन दिया गया है, 487 महिलाओं को दिया गया अस्थाई कमीशन। सबसे पहले तो आपको सेना में जो अस्थाई कमीशन मिलता है यही पता होना चाहिए कि सेना में अस्थाई कमीशन किसको मिलता है। देखो अस्थाई कमीशन और अस्थाई कमीशन क्या होता है। अस्थाई कमीशन को बोलते हैं परमानेंट कमीशन और अस्थाई कमीशन को बोलते हैं शॉर्ट सर्विस कमीशन। सेना में होता है एस एस सी, यानी शॉर्ट सर्विस, सर्विस कमीशन होता है। अस्थाई कमीशन मतलब एक तरह से समझो कि जैसे आप नौकरी करते हैं, 60 वर्ष के लिए नौकरी करते हैं, उसके बाद आपको रिटायरमेंट मिलती है, तो नॉर्मल जो प्रोसेस होता है रिटायरमेंट का उसी को कहा गया अस्थाई कमीशन। शॉर्ट सर्विस कमीशन क्या होता है? शॉर्ट सर्विस कमीशन क्या होता था इसमें मैक्सिमम आप 10 वर्ष आप जॉब कर सकते हैं। 10 वर्ष नौकरी करने के बाद अगर आपको एक्सटेंशन के लिए आप अप्लाई करोगे कि मुझे जॉब एक्सटेंड करना है तो आपको 4 वर्ष और एक्सटेंशन मिल जाएगा। तो इस तरह से मैक्सिमम आप 14 ईयर्स ही आप काम कर सकते हैं। 10 साल आप जॉब कीजिएगा, उसके बाद एक्सटेंशन के लिए अप्लाई कीजिएगा तो 4 वर्ष का आपको एक्सटेंशन मिल सकता है। मैक्सिमम आप 14 ईयर तक ही काम कीजिएगा, इसको कहा गया शॉर्ट सर्विस कमीशन। उसके बाद आप सेना से रिटायर हो जाते हैं। नॉर्मली महिलाओं को जो है परमानेंट कमीशन नहीं मिलता था। 2020 में माननीय सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा निर्णय दिया गया कि महिलाओं को भी परमानेंट कमीशन दीजिए। महिलाओं को परमानेंट कमीशन नहीं देने के पीछे में कई सारे रीजन जो है पेश किया जाता था कि महिलाएं कमज़ोर होती है, युद्ध के क्षेत्र में वो फाइट नहीं कर पाएगी, बहुत सारे इस तरह के कारण दिए जाते थे। लेकिन माननीय सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के बाद महिलाओं को अस्थायी कमीशन दिया जाने वाला है और उसी के संदर्भ में यह है कि अब अस्थायी कमीशन के तहत चार सौ सतासी महिला अफसर को दिया गया अस्थायी कमीशन, यानी अब ये जो है 14 वर्ष की नौकरी नहीं करेगी, अपनी ज़िंदगी के 60 साल तक ये जॉब कर सकेगी सेना में। देखो ये पारित हुआ है राष्ट्रीय औषधि शिक्षण अनुसंधान संस्थान विधेयक लोकसभा से पारित हुआ है। इसके बारे में थोड़ा सा आप लोग देख लेना। इससे संबंधित जो न्यूज़ होगा देखता हूँ मैं पीआईबी पे, अगर होगा तो मैं टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूंगा। क्योंकि इस न्यूज़ में इस एक्ट के बारे में या इस विधेयक के बारे में कुछ विशेष जानकारी नहीं दिया हुआ, टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा तो मैं अपलोड कर दूंगा। इसलिए कहा जाता है पीआईबी देखना चाहिए। देखो गवर्नमेंट का पीआईबी जरूर आप लोगों को देखना चाहिए। पीआईबी भारत सरकार का ऑफिशियल वेबसाइट है, उसे पक्का आप लोग को देखना चाहिए। कल जो है महापरिनिर्वाण दिवस था। महापरिनिर्वाण दिवस जो है बाबा साहेब अंबेडकर का मृत्यु का दिवस है। अब देखो महापरिनिर्वाण शब्द आया कहाँ से? ये बेसिकली शब्द है बौद्ध धर्म का शब्द है। बौद्ध धर्म में मृत्यु को निर्माण कहा जाता है, महापरिनिर्वाण कहा जाता है। बाबा साहेब अंबेडकर क्या हुआ कि अपनी मृत्यु से कुछ दिन पहले उन्होंने बौद्ध धर्म को एक्सेप्ट कर लिया था। हालांकि वो दलित समुदाय से थे, हिंदू कम्युनिटी से थे और हिंदू में भी दलित समुदाय से थे। दलित का उन्होंने रिप्रेजेंटेशन किया था, प्रतिनिधित्व किया था। लेकिन मृत्यु से कुछ दिन पहले, कुछ वर्ष पहले उन्होंने बौद्ध धर्म को अपना लिया था, इसलिए उनके मृत्यु को जो है महापरिनिर्वाण दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो छः दिवस को महापरिनिर्वाण दिवस है, यानी इसी दिन बाबा साहेब अंबेडकर की मृत्यु हुई थी। अब देखो यहाँ पे कुछ डाटा दिया हुआ है। अंधाधुंध फर्टिलाइजर प्रयोग करने वाले क्षेत्रों में भूजल का बढ़ रहा नाइट्रेट, यानी भूजल में नाइट्रेट बढ़ रहा है जहाँ पे अंधाधुंध फर्टिलाइजर का प्रयोग हो रहा है। यानी कल के डेट में अगर आपको कृषि के बारे में निगेटिव कुछ पॉइंट लिखना हो, या कल के डेट में आपको हरित क्रांति का कुछ निगेटिव पॉइंट लिखना हो, पर्यावरण को क्या क्या चीज़ नुकसान कर रहा है, कई जगह आप इस पॉइंट को कोट कर सकते हैं। और साथ ही साथ जब डाटा दिया हो तो डाटा को पक्का आप लोग लिख लें।
केंद्रीय भूजल बोर्ड के रिपोर्ट के अनुसार देश में 18 राज्यों में दो सौ उनचास जिलों का भूजल खारा है, जबकि 23 राज्यों में चार तीन सौ सत्तर जिलों का सामान्य मानक से अधिक फ्लोराइड पाया गया। भूजल के में नाइट्रेट बढ़ने से मानव जनित अतिक्रमण बढ़ रहा है। यानी एक तरह से मान लो कि जो हम फर्टिलाइज़र का यूज करते हैं, हरित क्रांति आई, हरित क्रांति के बाद क्या हुआ कि फर्टिलाइज़र का यूज अधिक से अधिक बढ़ गया। फर्टिलाइज़र से बढ़ने से, यूज बढ़ने से क्या हुआ कि भूजल में नाइट्रेट की जो है अधिकता बढ़ गई, कहीं जगह फ्लोराइड की अधिकता बढ़ गई। यानी जो आप पानी पीते हैं, कल से जो पानी आता है उस पानी में आपको नाइट्रेट अधिक मिलना शुरू हो गया। देखो धीरे धीरे आपको ये बात पता चलेगी कि एक ही न्यूज़ को आप तीन चार पर्सपेक्टिव से यूज कर सकते हैं, राइट। एक डाटा है आपके पास, उस डाटा को चार पांच जगह आप यूज कर सकते हो मेंस में। ये चीज़ें धीरे धीरे आपको आएगी, धीरे धीरे जैसे जैसे आप आंसर राइटिंग शुरू करोगे वैसे वैसे आपको पता चलेगा। इस न्यूज़ को भी एक बार आप लोग देख लेना और इसको भी देख लेना। सैन्य रिश्तों को मजबूती देंगे भारत और रूस। देखो यहाँ पे क्या हुआ है कि टू प्लस टू समिट आयोजित हुआ, भारत और रूस के बीच में पहली टू प्लस टू समिट हो रही है। टू प्लस टू समिट क्या होता है कि भारत के रक्षा मंत्री और भारत के विदेश मंत्री, रूस के रक्षा मंत्री और रूस के विदेश मंत्री दोनों ही जब मिल के बातचीत करते हैं, रक्षा मंत्री और विदेश मंत्री जब मिल के बातचीत करते हैं तो उसे ही कहा गया टू प्लस टू वार्ता। भारत का टू प्लस टू वार्ता ऑलरेडी किन किन देशों के साथ होता है? हमारा यूएसए के साथ होता है, उसके बाद जापान के साथ होता है, ऑस्ट्रेलिया के साथ होता है, और रूस चौथा देश बन गया जिसके साथ हमारा टू प्लस टू का वार्ता होगा, राइट। तो यूएसए, जापान, ऑस्ट्रेलिया के बाद रूस हमारा पार्टनर बना है जिसके साथ हम टू प्लस टू वार्ता करेंगे। टू प्लस टू वार्ता काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है स्ट्रेटेजिक तौर पे, सोचो, क्योंकि इसमें विदेश मंत्री भी पार्टिसिपेट करते हैं और इसमें रक्षा मंत्री भी पार्टिसिपेट करते हैं। अब यहाँ पे एक छोटा सा न्यूज़ है कि भारत छः लाख से अधिक ए के, ए के दो सौ तीन राइफल परचेज करेगा रूस से, और ना सिर्फ परचेज करेगा बल्कि इसका निर्माण भी इंडिया में ही होगा। इनफैक्ट अमेठी में इनका निर्माण होगा, रूस की मदद से ए के दो सौ तीन राइफल बनेगा। ए के फोर्टी सेवन का ये एक कह सकते हो आ, एक अपवर्जन है, ए के फोर्टी सेवन का एडवांस वर्जन इसे कह सकते हैं। एक मिनट में दो सौ से अधिक ये बुलेट फायर कर सकता है।
अब देखो इसका इम्पोर्टेंस क्यों है, क्यों हमें ए के दो सौ तीन की ज़रूरत पड़ी। एक तो ये है कि हमें अपनी सेना का आधुनिकीकरण करना, ये बात सही है, लेकिन वर्तमान में ही क्यों ज़रूरत पड़ा, तो इसके बैकग्राउंड में आपको जाना पड़ेगा। बैकग्राउंड का दिन था 15 अगस्त 2021, जिस दिन तालिबान ने कब्जा किया था अफगानिस्तान पे। अमेरिका की बेवकूफ़ी को, अमेरिका की बेवकूफ़ी ही को कि आज के समय में तालिबान के पास वैसा वैसा हथियार है जो विश्व के 90% से अधिक देशों के पास नहीं है। अमेरिका जब वहाँ से जा रहा था तो उन्होंने 80 बिलियन डॉलर के हथियार वहाँ पे छोड़ दिए थे। अब सोच कर देखो, 80 बिलियन डॉलर काफ़ी बड़ा अमाउंट होता है। आज तक हमने रूस से मैक्सिमम 50 बिलियन डॉलर का ही हथियार परचेज किया होगा, और वो अमेरिका 80 बिलियन डॉलर का हथियार छोड़ कर गया था अफगानिस्तान में। तो वैसा वैसा हथियार आज अफगानिस्तान के पास है, वैसा वैसा हथियार आज तालिबान के पास है, वैसा हथियार आज पाकिस्तान के पास भी नहीं है। अब तालिबान के पास अगर वैसा हथियार है, वैसा राइफल तालिबान के पास है, इसका मतलब है कि आतंकवादियों के पास वो चीज़ें हाथ लग गई है। आतंकवादियों के पास वो चीज़ें हाथ लग गई है, इसका मतलब है कि कल के डेट में जम्मू कश्मीर वगैरह में अगर इन्फिल्ट्रेशन होगा, जम्मू कश्मीर वगैरह में आतंकवादी घटनाएं होगी या वहाँ पे कहीं ना कहीं कोई आतंकवादी आएगा, तो उनके पास तालिबान का दिया हुआ वैसा घातक हथियार हो सकता है, और उसका सामना करने के लिए हमारे देश के जवानों के पास भी वैसा ही हथियार होना चाहिए, राइट। इसलिए हमें आवश्यकता पड़ गई कि हम ए के दो सौ तीन राइफल परचेज करें रूस से। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है, ये आपको पता होना चाहिए। देखो इस टॉपिक पे मैं कभी डिटेल से बाद में डिस्कस कर दूंगा, इस पे मैं एक सेपरेट मूवी भी देखा हूँ। पंथ निरपेक्षता, और चूंकि ये स्टेटमेंट जो है किसी नॉर्मल आदमी का नहीं है, एक चीफ जस्टिस ऑफ, एक स्टेट के चीफ जस्टिस का स्टेटमेंट है, मुख्य न्यायाधीश का स्टेटमेंट है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख कोर्ट के कि पंथ निरपेक्षता सब जोड़ना, और साथ ही साथ इन्होंने कहा है कि ध-, आ, समाजवाद सब जोड़ना, दोनों जोड़ने से देश की छवि धूमिल हुई है। अच्छा गौर करो आप कि ये दोनों शब्द जोड़ा कब गया है? समाजवाद और पंथ निरपेक्षता दोनों शब्द जोड़ा गया है बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा 1976 में। अब क्वेश्चन आप मुझसे ये पूछ सकते हो कि क्या 1976 से पहले 1976 में समाजवाद जोड़ा गया भारत की प्रस्तावना में, पंथ निरपेक्ष जोड़ा गया भारत की प्रस्तावना में? सवाल ये उत्पन्न होता है कि क्या उससे पहले भारत पंथ निरपेक्ष नहीं था? क्या उससे पहले भारत के लोग या भारत में समाजवादी गुणों की मान्यता नहीं थी, समाजवाद को मानने वाले लोग नहीं थे, या हमारी विचारधारा समाजवादी नहीं थी, राइट? तो उससे पहले भी थे। 1947 से ही के बाद से ही हम पंथ निरपेक्ष भी रहे हैं, हमारे धर्म को लेकर के किसी भी तरह के कोई भेदभाव नहीं रहा है, धर्म के आधार पर राज्य काम नहीं करता, ये स्पष्ट संविधान में लिखा गया। तो फिर पंथ निरपेक्ष और समाजवाद को प्रस्तावना में जोड़ा क्यों गया?
And this is a very important question, so you have to find this questions, you have to find the answer of this question, right? तो इसी पे एक मैंने मूवी देखा था, उसमें मैं कभी बाद में डिस्कस कर दूंगा, लेकिन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जब ऑलरेडी हमारी विचारधारा समाजवादी विचारधारा थी, हमारी सोच पंथ निरपेक्षवादी सोच थी, तो फिर संविधान की प्रस्तावना में 1976 में ही ये क्यों जोड़ा गया, राइट? तो ये क्वेश्चन, इसका मैं आंसर अभी नहीं दूंगा, लेकिन ये क्वेश्चन मैं आपके जहन में छोड़ता हूँ कि जब आप पढ़ते हो तो ये सब चीज़ों को भी आपको गौर करना चाहिए। 1976 में ही समाजवाद को क्यों जोड़ा गया? 1976 में ही पंथ निरपेक्षता को संविधान की प्रस-, संविधान की प्रियम्बल में जोड़ा गया था, संविधान की प्रस्तावना में जोड़ा गया था। तो क्या उससे पहले भारत समाजवादी नहीं था? तो ये क्वेश्चन मैं आपके जहन में छोड़ता हूँ। और काफ़ी इसका डीप आंसर, बहुत डीप इसका आंसर है, मतलब मैं 5 मिनट में इसको एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा, इसलिए मैं इस पर, अ, डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। इस पर मैंने चूँकि एक मूवी देखी है, 2.5-3 घंटे की एक मूवी मैंने देखी है इस टॉपिक पे। डायबिटीज़ को नियंत्रित करेगी बीएचयू की वट्टी। एक बार वन टाइम के लिए आप लोग देख सकते हैं कि बीएचयू में वट्टी नाम की एक मेडिसिन बनाया गया है जो डायबिटीज़ को कंट्रोल करेगा। तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि अस्पतालों का एक नियामक जरूरी या मरीजों के हित में इरडा। आपको पता है कि इरडा का काम क्या है? इरडा का काम यह है कि जैसे सेबी का काम है कि जो शेयर वगैरह होगा, शेयर को रेगुलेट करने का काम सेबी का है। आरबीआई भी एक रेगुलेटरी बॉडी है जो बैंक को रेगुलेट करती है। सेबी जो है शेयर और डिबेंचर को रेगुलेट करती है। उसी तरह से इरडा इंश्योरेंस को रेगुलेट करती है। इसका पूरा फुल फॉर्म है insurance regulatory development authority of India. इसका गठन किया गया है बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण अधिनियम 1999 के द्वारा इसका गठन किया गया है और ये एक स्वायत्त संस्था है। इसमें 10 सदस्यीय निकाय है। इसमें एक, एक अध्यक्ष होते हैं, 5 पूर्णकालिक सदस्य होते हैं और 4 अंशकालिक सदस्य होते हैं। तो इस तरह से टोटल 10 इसके सदस्य हैं। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? हेडक्वार्टर इसका है आपको हैदराबाद में। कोरोना के समय में बेसिकली 2 स्कीम लॉन्च किया गया था, कोरोना कवच और कोरोना रक्षक लॉन्च किया गया था इरडा के द्वारा। तो 2 इंश्योरेंस प्लान लॉन्च किया गया था कोरोना के समय में। जब भी कोई चर्चा हो किसी संस्थान का तो उसके बैकग्राउंड को जाकर के देखना चाहिए। अब देखो इसमें, इस न्यूज़ में क्या चर्चा है। इस न्यूज़ में चर्चा है इरडा का कहना है, चूँकि अभी के समय में क्या हो रहा है कि इरडा के पास, आ, बहुत सारे लोगों का जो है, बहुत सारे लोगों की मृत्यु हुई कोरोना के कारण, तो बहुत सारे लोगों ने क्लेम करना शुरू कर दिया। लाइफ इंश्योरेंस जिन्होंने लिया होगा उन्होंने क्लेम करना शुरू कर दिया होगा कि हमें जो है इंश्योरेंस के पैसे चाहिए। तो ऐसी कंडीशन में इरडा का कहना है कि जो अस्पताल है, अस्पताल का एक नियामक होना चाहिए। जिस तरह से आपके पास बैंकों का एक नियामक है, जिस तरह से आपके पास शेयर का एक नियामक है, जिस तरह से आपके पास जो है इंश्योरेंस का एक नियामक है, उसी तरह से एक नियामक होना चाहिए जो अस्पताल का नियामक हो, अस्पताल का रेगुलेटर हो। दुनिया का चौथा सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा भंडार 19 नवंबर 2021 तक भारत दुनिया का सबसे चौथा सबसे बड़ा जो है आ, विदेशी मुद्रा भंडार भारत के पास हो गया। सबसे अधिक विदेशी मुद्रा भंडार अभी विश्व में जो है आई थिंक वो चीन के पास है, चीन के पास सबसे अधिक है। दूसरे नंबर पे जापान है। अच्छा, तीसरा नंबर काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तीसरा नंबर पे स्विट्जरलैंड है और चौथे नंबर पे भारत है। पाँचवें नंबर पे आई थिंक रशिया होगा। आप कहोगे कि क्या इसमें अमेरिका का नंबर नहीं आता? बिल्कुल नहीं आता है, क्योंकि जो डॉलर हम लोग के पास, मान लो डॉलर के रूप में जो हमारे विदेशी मुद्रा भंडार है, तो डॉलर का क्रिएशन या डॉलर की जो शुरुआत होती है, डॉलर जो जारी करता है वो तो अमेरिका ही जारी करता है, इसलिए जो है विदेशी मुद्रा भंडार में अमेरिका को काउंट नहीं किया जाता। एक एडिटोरियल बस आज का इंपॉर्टेंट है, मैं इस पर डिस्कस कर दूंगा। देखो ये एडिटोरियल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हालांकि ये एडिटोरियल जब मैं पढ़ रहा था तो काफ़ी मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि कुछ राय ये देंगे कि दिल्ली के एयर पोल्यूशन को दूर करने के लिए क्या दीर्घकालीन उपाय किया जाए, तो बहुत ज़्यादा राय इनका मुझे मिला नहीं है, राइट। लेकिन फिर भी मैं इस पर डिस्कस कर देता हूँ थोड़ा आपसे। देखो दिल्ली एयर पॉल्यूशन पे सबसे पहले हम चलते हैं एयर क्वालिटी इंडेक्स, चूँकि अभी के समय में दिल्ली का एयर क्वालिटी इंडेक्स लगभग 400 प्लस होता है। तो आखिर 400 प्लस का मतलब क्या होता है? तो एयर क्वालिटी इंडेक्स 8 मेजर कंपोनेंट के आधार पे मेजर किया जाता है। 8 पॉल्यूटेंट के आधार पे, 8 प्रदूषक के आधार पे एयर क्वालिटी इंडेक्स को मेजर किया जाता है, जिसमें एक होता है P M ten, P M two point five, nitrous oxide, carbon monoxide, sulphur dioxide, ozone, ozone, ammonia और लेड। ये 8 पॉल्यूटेंट, 8 प्रदूषक के आधार पे मेजर किया जाता है। अब देखो एयर क्वालिटी इंडेक्स, एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आपने देखा, गौर नहीं किया होगा आपने, कि इसमें कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होता, इस आठों में कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होता। और इसी पॉइंट पे यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा हुआ, आई थिंक STATE PCS में भी यही क्वेश्चन पूछा है, एयर क्वालिटी इंडेक्स के मेजरमेंट में कहीं भी कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होता। एयर क्वालिटी इंडेक्स अगर 0 से 50 हो तो कंडीशन अच्छी है, गुड होगा। 51 से 100 है तो मिनिमल इम्पैक्ट सेटिस्फैक्ट्री है, इसको भी अच्छा कर सकते हो। अगर मान लीजिए आपके सिटी, आप जाकर के देखना जिस सिटी में भी आप रहते हो उस सिटी का एयर क्वालिटी इंडेक्स चेक करना और हमें कमेंट सेक्शन में पोस्ट जरूर करना। अगर आपके मतलब आप लोग चेक कर लेना, आप गूगल पे जाओगे सर्च करोगे, जैसे मान लो आप इलाहाबाद में रहते हो तो आप सर्च करोगे air quality index A Q I या air quality index of Allahabad आ जाएगा, और उसको देख करके मुझे कमेंट सेक्शन में पोस्ट जरूर करना, तो मुझे भी पता चलेगा कि आप जागरूक हो रहे हो। अच्छा, मिनिमल इम्पैक्ट सेटिस्फैक्ट्री अगर 51 से 100 के बीच भी है तो आपका एयर क्वालिटी इंडेक्स सही है, यानी आप जिस शहर में रहते हो वहाँ का वायु वातावरण सही है, वहाँ अच्छी वातावरण है। 101 से 200 हो तब धीरे धीरे पॉल्यूशन बढ़ना शुरू हो जाता है, यानी मॉडरेटली पॉल्यूटेड कहा जाता है या मॉडरेट पॉल्यूटेड कहा जाता है उस जगह को। 201 से लेकर 300 हो तो पुअर कंडीशन हो जाएगा, खराब कंडीशन हो जाएगी। 301 से लेकर के 400 हो जाएगा तो, तो ये वेरी पुअर हो जाएगा, काफ़ी ख़राब कंडीशन हो जाएगा। और 401 से लेकर के 501 हो जाए तो ये सीवियर कंडीशन होगा, यानी आपातकाल वाली कंडीशन। और ये जो कंडीशन होती है अभी दिल्ली की यही कंडीशन है लगभग, राइट। दिल्ली का यही कंडीशन होता है अभी के समय में। दिल्ली में एक्सट्रीम एयर पोल्यूशन होता है, लगभग 300 से अधिक ही वहाँ पे एयर पोल्यूशन होता है, 400 से भी अधिक नॉर्मली कभी-कभी होता है। अब देखो दिल्ली के एयर पोल्यूशन का कारण क्या है। सबसे पहला कारण है कि पराली जलाना। दिल्ली के एयर पोल्यूशन का 46% रीजन है पराली, और पराली दिल्ली के किसान भी जलाते हैं, दिल्ली में भी कुछ किसान हैं जो जलाते हैं, पंजाब में भी किसान जलाते हैं, हरियाणा में भी किसान जलाते हैं, राजस्थान में भी जलाते हैं और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भी जलाते हैं। अब देखो दूसरा रीज़न है कि अभी भी दिल्ली में कई सारे ऐसी फैक्ट्री है जहाँ पे कोयला का यूज होता है। कोयला का यूज होगा तो निश्चित तौर पे पॉल्यूशन क्रिएट होगा। वाहन का पॉल्यूशन, दिल्ली में वाहनों की संख्या काफ़ी अधिक है तो वाहन का भी पॉल्यूशन होता है। दिल्ली की भौगोलिक स्थिति, दिल्ली एक तरह से देखोगे सेंटर में है। दिल्ली से यह दिल्ली बड़ा ही सिटी है मुंबई, लेकिन मुंबई में पॉल्यूशन नहीं होता क्योंकि समुद्र के किनारे है, राइट। तो मुंबई में आपको पॉल्यूशन आपको सुनने में नहीं आएगा, लेकिन दिल्ली में पॉल्यूशन होता है क्योंकि दिल्ली बीचों बीच है। तो दिल्ली की भौगोलिक स्थिति भी कहीं ना कहीं पॉल्यूशन के लिए जिम्मेदार है। अब देखो एग्रो क्लाइमेट जोन, भारत में उसके लिए अनुकूल कृषि नहीं। अब सबसे इम्पॉर्टेंट, जब एडिटोरियल पढ़ना आप शुरू करते हो तब आपको धीरे धीरे कुछ ना कुछ नया पॉइंट मिलता है। ये नया पॉइंट कैसे है? इसमें राइटर का कहना था कि दिल्ली एयर पोल्यूशन का एक रीजन है कि एग्रो क्लाइमेट जोन, यानी एग्रो क्लाइमेट जोन भारत में 15 एग्रो क्लाइमेट जोन है, यानी जो जोन है उस अनुसार खेती होना चाहिए। मसलन वेस्ट बंगाल, वहाँ पे चावल की खेती आपको अधिक हो सकती है तो वहाँ चावल की खेती होनी चाहिए, और पंजाब का क्षेत्र वहाँ पे गेहूँ का अधिक खेती हो सकता है तो वहाँ पे गेहूँ की खेती होना चाहिए। लेकिन होता क्या है कि पंजाब में जो है चावल की कटाई भी होती है, चावल की खेती भी होती है, और चावल की जो खेती होती है, चावल को जो काटा जाता है नॉर्मली इसी समय में काटा जाता है, नवंबर के आसपास में चावल को काटा जाता है।
चावल की खेती जो होती है उससे दो तरह से पॉल्यूशन क्रिएट होता है। एक तो ग्राउंड वाटर जो है चावल की खेती से होती है, अगर पंजाब में तो पंजाब में पानी काफ़ी नीचे है, सौ फीट से ज़्यादा नीचे होगा पानी, सौ सौ दो सौ फीट पानी नीचे होगा, तो अधिक से अधिक पानी यूज होता है चावल की खेती में, राइट। और पंजाब वगैरह अधिक पानी के लिए अनुकूल नहीं है, ग्राउंड वाटर वहाँ पे काफ़ी कम है, तो ऐसे कंडीशन में पानी का अधिक दोहन होता है, यानी ग्राउंड वाटर का अधिक एक्सेस होता है, तो एक तरह से पॉल्यूशन ये क्रिएट हुआ। और दूसरा क्रिएट होता है कि मान लो उसी समय में मई वगैरह के आस, दिसंबर वगैरह के आसपास या नवंबर, अक्टूबर नवंबर वगैरह में कटना शुरू होता है धान, तो वो जो अभी के समय में दिल्ली में एयर पोल्यूशन होता है बेसिकली वो जो धान का जो पराली होता है उसी पराली के कारण होता है। तो ये दोनों ही कारण है। एग्रो क्लाइमेट जोन के अनुसार खेती नहीं होना भी दिल्ली के एयर पोल्यूशन का कारण है। अब देखो इसका सॉल्यूशन क्या है। एक तो सॉल्यूशन है हैप्पी सीडर मशीन। पराली की जगह पराली के लिए हैप्पी सीडर मशीन के इस्तेमाल में सरकार लगभग 80% सब्सिडी दे रही है। और इवन रणनीति दिल्ली सरकार के द्वारा लाया गया था, ये भी थोड़ा बहुत कारगर हुआ। टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल, वायु का इस्तेमाल हो रहा है। इसी तरह से आप देखोगे स्मॉग टावर का इस्तेमाल हो रहा है। ग्रैप रणनीति, सरकार एक रणनीति लेकर आई थी दिल्ली सरकार, जिसे बोलते हैं ग्रैप रणनीति। इलेक्ट्रॉनिक्स व्हीकल का प्रमोट करना, वेस्ट टू एनर्जी, कचरा से एनर्जी उत्पाद करना, पराली से एनर्जी बनाना, पराली का इस्तेमाल इथेनॉल के उत्पादन में भी किया जा सकता है, राइट। तो जो किसान पराली जला रहे हैं, बेहतर है कि उस किसान से सरकार पराली जो है परचेज करे, और ताकि पैसा, मान लो पराली अगर परचेज करेंगे, पराली को बिहार में लार कहा जाता है, अगर मान लेते हैं कि किसान से लार परचेज करेंगे या पराली परचेज करेंगे, किसानों को पैसा देंगे, किसानों को फ़ायदा होगा, और उसी लार के माध्यम से इथेनॉल का उत्पादन हो जाएगा, राइट। तो अगर हम वेस्ट से एनर्जी क्रिएट करना शुरू करेंगे, प्लास्टिक से एनर्जी क्रिएट करना शुरू करेंगे, तो ये एक समाधान होगा दिल्ली एयर पोल्यूशन का। बिहेवियर चेंज, ये भी एक सॉल्यूशन है। आर्टिफिशियल रेंज, अभी जैसे मान लो पुतिन आए हुए हैं, तो ऐसे कंडीशन में दिल्ली को स्वच्छ रखने के लिए अभी क्या किया गया होगा कि दो तीन दिन से दिल्ली में जो है आर्टिफिशियल रेन करवाया गया होगा, है ना? और आर्टिफिशियल रेन के माध्यम से जो है दिल्ली का पॉल्यूशन लेवल कम हो जाता है। उसके बाद जस्टिस लोकुर समिति बनाई गई थी, जो पराली पर नज़र रखने के लिए बनाई गई थी। अठारह सदस्य आयोग बनाया गया था, जो अब इक्कीस सदस्यीय आयोग है। कई सारे काम हुए हैं। देखो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है, लेकिन इसके अलावा अब एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन क्या होगा कि आपको सोचना चाहिए कि आप अगर एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेशन में हैं, आप पावर में हैं, आप सत्ता में हैं, या आपको जिम्मेदारी दिया गया है कि दिल्ली के एयर पोल्यूशन को दूर करना है, तो आप क्या करोगे, राइट। तो ये अब आपको सोचना है, बेसिक जानकारी है, उसके बाद आपको थोड़ा दिमाग लगाना।
6 दिसंबर 1971 India was the first country who recognised Bangladesh. Bharat विश्व का पहला देश था जिन्होंने बांग्लादेश को रिकॉग्नाइज्ड किया था, इसलिए इस दिन को मैत्री दिवस के रूप में मनाया जाता है। चलिए आज हमारे पास इतना ही न्यूज़ था। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you so much. Please do like, share and subscribe. Thank you.